नमस्कार, rim_defence_academy के यूट्यूब चैनल पर मैं Ranveer Chaudhary, retired assistant commandant, आप सबका स्वागत करता हूं। Rajasthanpoliceconstable final result की कड़ी में आज एक और परिवार के दो मेंबर्स से आपको मिला रहा हूं, जिनका एक ही ज़िले से सिलेक्शन हुआ है। और इनका इंटरव्यू वैसे बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए भी है कि दोनों हस्बैंड वाइफ हैं। तो पिछले दिनों आपने देखा होगा एक भाई बहन का भी एक परिवार में सिलेक्शन हुआ था, कितनी खुशी उस परिवार में होगी। और ये उससे भी स्पेशल है कि हस्बैंड वाइफ होना और एक ही जगह से भर्ती होना, किस तरह से तैयारी की होगी, कैसे सारी चीज़ें मैनेज की होंगी। ये भी दूसरों को डालने की ज़रूरत नहीं है, काफ़ी दिन हो गए डाले हुए एक दूसरे को। तो मैं चाहूँगा कि दोनों आपस में और मालाएं भी दोनों आपस में डालेंगे। लो बेटा एक आप लो।
वाह मस्त है।
और एक तरफ से, एक तरफ से जो इनके पेरेंट्स का रोल जो निभा रही है वो ऑलरेडी police में है।
हाँ।
ये, ये कितनी बड़ी गर्व की बात है, जिसने पूरी जिम्मेदारी से पेरेंट्स का रोल निभाया है और एक तरफ ये जिम्मेवारी मैंने भी निभाई है। आपस में ही अपना सम्मान करेंगे, स्वागत करेंगे दोनों। तो अभी हम दोनों बच्चों से और पूरी चीज़ जानेंगे, साथ में फिर पेरेंट्स से भी हम जानेंगे कि कितना विश्वास इन्होंने मेरे ऊपर किया है, <clears throat> क्या क्या चीज़ इनको है जो प्रेरित की, करती रही है लगातार police में जाने के लिए। सारी चीज़ें आप इन्हीं से जानेंगे। चलो बेटा।
हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम संजू शर्मा है, मैं जयपुर डिस्ट्रिक्ट से हूँ। मतलब मैंने Rajasthan Police का मेरी लाइफ में पहला अटेम्प्ट था ये कोई भी कंपटीशन का, Rajasthan Police का। मैंने घर से तैयारी की थी, ऑनलाइन तैयारी की थी। मतलब इतनी कोई ख़ास तैयारी भी नहीं थी मेरी, क्योंकि मैं ऐसे पढ़ती थी कि होगा नहीं होगा, कोई मतलब नहीं था मेरे को। फिर मैंने छः पेपर अटेम्प्ट किए थे Rajasthan Police के, उनमें से मेरे पाँच पेपर क्वालिफाई थे और उनमें से मैंने तीन फिजिकल अटेम्प्ट किए, तीनों फिजिकल क्वालिफाई हुए। उनमें से मेरा जयपुर ग्रामीण का रिजल्ट आ गया और जोधपुर कमिश्नरेट का रिजल्ट आ गया। मैं दोनों में क्वालिफाई हूँ। जयपुर ग्रामीण से ही मतलब ज्वाइन करने वाली हूँ। और मेरी मतलब दौड़ इतनी कोई ख़ास नहीं थी, मुझे देख के लगता भी नहीं कि मैं दौड़ कर पाती होंगी।
वेट भी कम था ना बेटा, वजन भी कम था ना?
वेट भी कम था मेरा, बहुत कम था।
कितना वेट था जिस दिन आई थी?
मेरे फोर्टी टू था यहाँ जब मैं आई थी। मैंने आठ किलो वेट बढ़ाया था अपना यहाँ आने के बाद।
बहुत बढ़िया, गुड, शाबाश।
और कोई देख के बता भी नहीं सकता मेरे को कि हाँ मैं रनिंग कर सकती हूँ। सब हंसते हो रहे देख के कि तू रनिंग करेगी। <laughs> फिर यहाँ आने के बाद सर सर पे बिलीव करके आई तो सर ने मतलब रणवीर सर का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ। उनकी वजह से मेरा फिजिकल क्वालिफाई हुआ। सबसे ज़्यादा thanks तो मैं अपने ससुराल वालों को बोलना चाहती हूँ, जो मुझे इतना सपोर्ट करते हैं, अपनी बेटियों से ज़्यादा मुझे सपोर्ट करते हैं वो। सबकी लाडली हूँ मैं अपने ससुराल में, तो मैं उनको thank you बोलना चाहती हूँ।
बहुत बड़ी बात।
Thank you so much.
आशा इनके पेरेंट्स के रूप में रही है। मैं भी स्पेशली थैंक्स दूंगा आशा को कि जो फिजिकल तैयारी के दौरान मुझे काफ़ी सपोर्ट किया। मैंने थोड़ा सा एक रिक्वेस्ट किया था कि बेटा तेरे को हेल्प करनी है मेरी फिजिकल के लिए, तो रोज़ अपनी ड्यूटी के टाइम से अलग टाइम निकाल के पूरे बैच को ट्रेनिंग दी है, पूरी लड़कियों को मोटिवेट करके रखना, सबके साथ रनिंग करना, यहाँ तक भी रोज़ पूरा पाँच किलोमीटर की रनिंग की है इतनी साल की सर्विस के बाद भी। तो बहुत बहुत धन्यवाद आशा का भी, और इनके पेरेंट्स के रूप में भी जो जिम्मेदारी निभाई है वो भी सराहनीय है। और एक परिवार के लिए ये सारी चीज़ें करना बहुत बड़ी प्रेरणा हो सकती है उनके लिए जो अपने परिवार से अलग होने की कोशिश करते हैं। तो परिवार में रह के, साथ रह के अपनों के लिए मेहनत करना, अपनों की मदद करना, ये बहुत कम परिवार में देखने को मिलता है।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम महेश कुमार शर्मा है। मैं जयपुर ग्रामीण से क्वालिफाई हूँ और मैंने जनरल से क्वालिफाई किया है। मैं रणवीर सर का बहुत आभारी हूँ क्योंकि उन्होंने इतना मजबूत बनाया कि हमारे को दोपहर में दौड़ाए थे। बियानी कॉलेज में अट्ठाईस तारीख को था, हम आराम से दौड़ कर क्वालिफाई कर लिए थे उस समय और उस बैच में लगभग फिफ्टी परसेंट बच्चे अनक्वालीफाई हो गए थे। इसलिए मैं रणवीर सर का बहुत बहुत आभारी हूँ क्योंकि हमने इतना मजबूत बना दिया कि हमें कोई दिक्कत ही नहीं है।
कितने
मेरे नंबर एटी सिक्स पॉइंट कुछ पच्चीस थे और कट ऑफ ऐसे बहत्तर पॉइंट थी और ई डब्ल्यू एस की थे सड़सठ थी।
और कट ऑफ कितनी थी?
रणवीर सर चाहे कितना ही काम छोड़ के अपना वक्त देते हैं किसी को भी, आम आदमी को भी। इतने बड़े होते हुए भी इन इनके सब कुछ है घर पे, सब कुछ है, पर आम आदमी को भी ऐसे नॉर्मली जैसे अपना समझ के महत्व देते हैं ये।
नए बैचेज rim defence academy में सारी एग्जाम्स के लिए, सीटी के लिए, Rajasthan police, Delhi police, SSC GD, army, air force, navy, सभी नए बैचेज चल रहे हैं। जिन बच्चों को हॉस्टल में रह के तैयारी करनी है तो गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों के लिए हॉस्टल फैसिलिटी है। इसके अलावा ऑनलाइन जिन बच्चों को तैयारी करनी है तो अपनी एप्लीकेशन के ऊपर rim defence academy play store से डाउनलोड करना और ऑनलाइन भी आप हमारे साथ रह के तैयारी कर सकते हैं। Rajasthan police constable का जो इस बार का रिजल्ट है हमारा, वो पूरे राजस्थान में एक नंबर आप सबने बना दिया है, तो उसके लिए आप सबका, मेरे सारे स्टूडेंट्स का, पेरेंट्स का, सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. दोनों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। आगे ये sub inspector बने, अभी आरएस बने, ये शुभकामनाएं देता हूँ अग्रिम मेरी, और भविष्य में भी अच्छे काम करके rim defence academy का गौरव बढ़ाएं और पुनः एक बार इतना प्यार और सम्मान देने के लिए और अपना कीमती समय निकाल के आने के लिए, क्योंकि सिलेक्शन होने के बाद में बहुत से लोग भूल जाते हैं, समय नहीं होता है, कई काम होते हैं, लेकिन एक टाइम निकालना और पूरा परिवार यहाँ आना, ये बहुत बड़ी बात है। मेरे ऊपर बहुत बड़ा उपकार है एक तरह से ये, तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, जय हिंद।